इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है यह मस्तिश्क में रासायनिक संदेश्वा हकों को अवरूत करके काम करता है जो हमें बताते हैं कि हमें दर्ध है यह संधिशोत और पुराने औस्टियो और्थराइटिस जैसी स्थितियों में दर्ध को दूर करने में मदद कर सकता है दर्द निवारक दवाओं के साथ इस दवा में सेराटियो पेप्टिडेज नामक एक सक्रिय घटक भी होता है जो एक एंजाइम है जो समग्र उप्चार प्रक्रिया को बढ़ावा देता है और वसूली को गती देता है इसे सबसे अधिक लाब प्राप्ट करने के लिए निर्धारित किया गया है आवश्शक्ता से अधिक या अधिक समय न ले क्योंकि यह खतरनाक हो सकता है सामान्य तोर पर आपको कम से कम समय के लिए काम करने वाली सबसे कम खुराक लेनी चाहिए यह आपको अपनी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से करने और बहतर अधिक सक्रिय, जीवन की गुनवत्ता प्राप्ट करने में मदद करेगा इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचले या तोड़े नहीं देवन-ASP टैबलेट को भोजन के साथ लेना बहतर होता है देवन-ASP टैबलेट तीन दवाओं का सयोजन होता है एसिकलुफिनाक, पेरासिटामॉल और सेरिटियो पैप्टाइडेज एसिकलुफिनाके गैर स्टैरायल विरोधी भरकाव दवा, यानि की एनिसाइडी है और पेरासिटामॉल एक जवनाशक, यानि की बुखार कम करने वाला है वे मस्तिश्क में कुछ रासायनिक संदेशवाहकों की रिहाई को अवरुद करके काम करते हैं जो दर्द और बुखार का कारण बनते हैं सरेशियो पेप्टाइड से एक एनजाइम है जो सूजन की जगह पर असामान्य प्रोटीन को तोड़ कर काम करता है और उपचार को बढ़ावा देता है वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन ओन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद